नमस्ते, स्वागत है आप लोगों का abhishek sangeet यूट्यूब चैनल पे। मैं आपका दोस्त अभिषेक। कैसे हैं सभी? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। harmonium पे गानों खुद से कैसे निकालें, कैसे बजाएं, तो इस पे मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बनाया भी है कि harmonium पे खुद से गाने कैसे निकालें, कैसे बजाएं। तो कुछ लोगों को उन वीडियो से फ़ायदा भी हुआ है। जो लोग प्रैक्टिस अभ्यास किया है, उस प्रकार से गानों को ढूंढा, निकाला, मेहनत किया है, तो वो लोग तो अब धीरे धीरे करके खुद से गानों को निकालने बजाने लगे हैं। देखो, अगर आप काफ़ी दिनों से सीख रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, दो तीन साल से बजा रहे हो, लेकिन अगर आप लोग खुद से गानों को नहीं निकाल पा रहे हो तो आप लोग क्यों गानों को नहीं निकाल पाते हो? या तो आप लोग खुद से गाने निकालने की प्रैक्टिस नहीं करते हो, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो लोग खुद से गाने निकालने की प्रैक्टिस ही नहीं करते। जैसे उन्होंने किसी भी गाने को सुना तो वो लोग तुरंत क्या करते हैं, क्योंकि आज की डेट में हर गाने का नोटेशन तो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। कोई भी गाना, कोई भजन, कुछ भी आपको सीखना बजाना हो तो उसका आपको वीडियो नोटेशन आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। तो वो लोग क्या करते हैं, तुरंत उस वीडियो का नोटेशन देख करके उस गाने को बजा लेते हैं। वो लोग गानों खुद से निकालने की प्रैक्टिस अभ्यास ही कोशिश ही नहीं करते। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं गानों खुद से निकालने बजाने लगूँ तो आपको गानों को निकालने की प्रैक्टिस अभ्यास कोशिश करना है। अब गानों को कैसे ढूंढना, कैसे निकालना, कैसे बजाना है,
harmonium पे गानों को खुद से कैसे निकालना है, कैसे ढूंढना है, ध्यान से चीज़ों को समझना, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। अगर आप वीडियो को पूरा देखोगे तो आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से समझ में आ जाएगा कि harmonium पे गाने खुद से कैसे ढूंढे, कैसे निकाले जाते हैं। जो भी गाना है भजन आप harmonium पे निकालना बजाना चाहते हो, आपको क्या करना है, सबसे पहले उस गाने की धुन को अच्छे से सुन लेना है। जो गाने की धुन है उस धुन को आपको अच्छे से सुन लेना है। सुनने के बाद आपको उसी धुन को harmonium पे मिलाना है, इन स्वरों पे ढूंढना है। जो धुन गाने में पड़ी है उस धुन को आपको इन स्वरों पे मिलाना है, क्योंकि बस खेल यही होता है। अब गाने की धुन को harmonium पे कैसे मिलाओगे, कैसे ढूंढोगे कि कोई भी गाना जो उस गाने में कौन-कौन से स्वर, कौन-कौन से बटन यूज हो रहे हैं, कैसे पता करोगे? तो आपको कुछ याद नहीं करना है, ऐसा रट्टा नहीं मारना है कि सा रे गा, आपको याद कोई स्वर नहीं करना है। आपको गाने की धुन पे फोकस करना है, गाने की आवाज़, जो आवाज़ धुन पड़ी है उस पर आपको फोकस करके चीज़ों को निकालना बजाना है। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे एक छोटी सी कोई धुन गुनगुनाता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके कि आपको कैसे गाने की धुन को ढूंढना पकड़ना है। सावन आया बादल छाए, जैसे मैंने इस धुन को गुनगुनाया एग्जाम्पल के तौर पे।
आपको ट्रिक को समझना है, चीज़ों को समझना है कि गानों को खुद से निकालना कैसे है। अब जैसे मैंने इस धुन को गुनगुनाया, अब ये धुन, ये जो आवाज़ मैं गले से गा रहा था, ये धुन आवाज़ harmonium पे कहाँ पे मैच कर रही है, इन बटनों पे कहाँ पे ये मैच कर रही है। क्योंकि देखो आपका एक ही गाना हर एक बटन हर एक स्वर से बज सकता है, लेकिन आपको harmonium में आवाज़ को मिलाना होता है कि जो आवाज़ कोई बंदा गले से गा रहा है, जो सिंगर या आप जिस आवाज़ में गाने को गा रहे हो वो आवाज़ इन बटनों पे, इन सुरों पे कहाँ पे मैच कर रही है, उसी को मिलाना होता है। अगर ये मिलाना अच्छे से आ गया तो आप लोग गानों को भी खुद से निकाल बजा लोगे। सबसे पहले क्या करिए, गाने के पहले शब्द का पहला अक्षर पकड़िए कि उस गाने के स्टार्टिंग, उस गाने की शुरुआत harmonium पे कहाँ से हो रही है, आपने उस गाने को गाया कहाँ से है, पहले उसको मैच कराइए, मिलाइए। क्योंकि जब तक आप गाने के स्टार्टिंग पॉइंट को नहीं पकड़ोगे तब तक पूरा गाना अच्छे तरीके से निकालने में दिक्कत होगी। तो सबसे पहले स्टार्टिंग पॉइंट को पकड़िए कि आप उस गाने को गा कहाँ से रहे हो। जैसे सावन आया, जैसे ये धुन है, इस धुन का पहला शब्द क्या है, सावन, और सावन का पहला अक्षर क्या है, सा। अब जो पहला अक्षर सा है ये harmonium पे किस बटन पे मैच कर रहा है, इस सा को गले से गाना है, उसके बाद एक जगह पे होल्ड कर देना है, रोक देना है, और उसके बाद इन बटनों पे मिलाना है, ढूंढना है, देखना है कौन सा स्वर जो गले से आपकी आवाज़ निकल रही है उस आवाज़ में इनमें से कौन सा स्वर आपकी आवाज़ में मैच कर रहा है। जो स्वर आवाज़ में मैच कर जाए वहीं से गाने को आपको ढूंढना है। जैसे देखना, सावन आया सा, अब ये आवाज़ बन रही है आ, अब ये आवाज़ इन स्वरों पे कहाँ पे मैच कर रही है, देखेंगे, मिलाएंगे। जैसे सा, अब ये स्वर इस आवाज़ में नहीं लग रहा तो इसको छोड़ देंगे। इसके बाद दूसरा स्वर ट्राई करेंगे, सा, ये भी स्वर आपकी आवाज़ में नहीं मैच कर रहा है तो इसको भी छोड़ेंगे, दूसरा स्वर ट्राई करेंगे, सा। अब कौन सा स्वर मैच कर रहा है, ये स्वर, यानी कि मैंने गाने को यहाँ से गाया है क्योंकि मेरे गले की आवाज़ यहाँ पे मैच कर रही है। इस प्रकार से आप किसी भी गाने के स्टार्टिंग पॉइंट को पता कर सकते हो। जो भी गाना आपको निकालना बजाना है, उस आपका कोई भी गाना हो, उस गाने के पहले शब्द का पहले अक्षर को गले से गाइए, उसके बाद उस अक्षर को एक जगह पे होल्ड करिए, उसके बाद इन स्वरों पे मिलाइए, आपको उस गाने का स्टार्टिंग पॉइंट पता चल जाएगा। जैसे मान लो आपने गाने के पहले अक्षर को तो ढूंढ लिया आसान तरीके से, अब उसके आगे की धुन को harmonium पे कैसे ढूंढोगे, कैसे निकालोगे, तो देखना बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल तरीका है। वीडियो को पूरा जरूर देखना ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है, जानकारी अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर भी जरूर कर देना। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लो, मेरा सपोर्ट आप लोग जरूर करो।
अब आपको किसी भी गाने के पहले अक्षर को ढूंढना तो समझ में आ गया होगा। अब गाने की आगे की धुन को harmonium पे कैसे ढूंढा जाता है, कैसे निकाला जाता है, देखना बहुत ही आसान तरीका है। जैसे सावन सावन। अब सावन शब्द में तीन अक्षर हैं, ध्यान समझना, सावन शब्द में तीन अक्षर हैं, सा वा ना। अब तीनों अक्षरों की जो धुन है वो कैसे चल रही है, देखना, दोबारा फिर सुनना। सा वा सा वा। अब वा अक्षर की भी धुन इसी स्वर पे मैच कर रही है। अब दो अक्षरों की धुन आपको मिल गई, सा वा, बचा कौन सा अक्षर, ना। देखना, सा वा न न। अब ये धुन ना अक्षर की बन रही है, तो ये स्वर कहाँ मैच कर रहा है, देखना, सा वा न न। ये भी आपकी धुन इसी पे मैच कर रही है, यानी कि पूरा सावन शब्द आपका एक ही स्वर पे बज रहा है। कितना इजी तरीका है, चीज़ों को बस आपको समझना है। आप लोग आसान तरीके से कर लोगे, अगर प्रैक्टिस करोगे तो कर लोगे। इसके बाद शब्द कौन सा है, सावन आया। अब जो आया शब्द की धुन है वो देखना कहाँ पे मैच कर रही है, सावन आ आ। अब आया शब्द का जो आ अक्षर है उसकी धुन ये बन रही है, देखना, सावन आ आ। अब ये आवाज़ किस स्वर पे मैच कर रही है, रे पे। अब आया, आया शब्द में दो अक्षर थे, आ और या। अब या अक्षर की धुन देखना किस स्वर पे मैच कर रही है, जैसे देखना, सावन आया। अब ये धुन बन रही, ये आवाज़ बन रही। अब ये जो आवाज़ है सावन आया आ, अब ये आवाज़ इन स्वरों में से किस स्वर पे मैच कर रही है, देखना ध्यान से, सावन आया। अब ये स्वर नहीं मैच कर रहे हैं, इस आवाज़ में ये तीनों स्वर अभी नहीं लग रहे हैं, तो क्या करेंगे, इनको छोड़ेंगे। अभी हम लोग और आगे देखेंगे कि आगे में से कौन सा स्वर मैच कर रहा है। सावन आया, ये भी नहीं मैच कर रहा है तो इसको भी छोड़ेंगे और आगे देखेंगे, सावन आया, ये भी नहीं मैच कर रहा तो इसको भी छोड़ेंगे और आगे देखेंगे, सावन आया।
कौन सा स्वर मैच कर रहा है? ये स्वर मैच कर रहा है आपकी धुन में। सा रे से डायरेक्ट धुन कहाँ गई? पा पे। इतने सारे स्वर ये बीच के नहीं लग रहे हैं। अब मान लो आपको कुछ भी नहीं पता है, तब भी आप लोग गाने की धुन को ढूंढ सकते हो इस प्रकार से, हर एक स्वर को टच करके। मैंने क्या किया, मैंने हर एक स्वर को टच करके देख लिया, जो आवाज़ में स्वर मैच कर रहा था उसको खाली पकड़ लिया, बाकी सारे स्वरों को छोड़ दिया। तो आप लोग इस प्रकार से कर सकते हो। जैसे देखना, सावन आया। अब देखा आप लोगों ने कि बहुत ही आसान तरीके से हम लोग सावन आया इतने शब्दों की धुन आसान तरीके से ढूंढ लिया।
इसके आगे के जितना भी गाना है उस गाने को आपको अपने हाथ से खुद से निकालना है। अगर आप लोग इस प्रकार से रोज़ गानों को सुनोगे, खुद से निकालने की अभ्यास प्रैक्टिस करोगे तो आप लोग धीरे धीरे करके गानों को निकालने लगोगे। तो I hope अगर आप लोगों को जानकारी पसंद है, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कमेंट शेयर भी कर देना। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब एंड सपोर्ट जरूर करना। धन्यवाद।